In this video we will learn how to print the sum of two numbers in Java programming language. तो हम लोगों को क्या करना है, दो नंबर का एडिशन जो है स्क्रीन पे प्रिंट करना है। तो जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया कि ये सीरीज़ जो मैं स्टार्ट कर रही हूँ, इसमें मैं java के सिंपल प्रोग्राम से लेके एडवांस प्रोग्राम पूरा कवर करूँगी। और जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट्स रहते हैं कि इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो अगर आपको प्रैक्टिकल के हर एक चीज़ क्या यूज़ हो रहा है, कौन सी क्लासेस यूज़ हो रही है, कौन से पैकेजेस यूज़ हो रहा है, सेमी कॉलन क्यों दिया है, कॉमा क्यों दिया है, ये सब आ गया तो आप इंटरव्यू में आराम से आंसर दे सकते हो। तो ये जो मैं प्रैक्टिकल जब बता रही हूँ तो ये छोटी छोटी चीज़ें भी बताऊंगी, तो आप वो याद रखो। तो अभी हम लोगों को यहाँ पे जो सिंपल प्रोग्राम है, लास्ट प्रैक्टिकल में मैंने तुम लोगों को बताया था कि how to print hello world, कोई भी मतलब मैसेज हम लोगों को प्रिंट करना है तो स्क्रीन पे कैसे करें। अभी हम लोगों को यहाँ पे क्या बोला है, दो नंबर का हम लोगों को एडिशन स्क्रीन पे प्रिंट करना है। अब यहाँ पे हम लोगों को ये नहीं बोला गया है कि यूज़र से एक्सेप्ट करना है या वहीं पे हम लोगों को नंबर डिक्लेयर करना है, तो मैं दोनों तरीके से आपको बता देती हूँ। सो लेट्स स्टार्ट. देखो यहाँ पे मैंने एकदम सिंपल प्रोग्राम बताया है कि हम लोग क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली प्रिंट कर रहे हैं, जो भी नंबर है उसका एडिशन प्रिंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो कुछ चीज़ें हैं आपको मालूम होना चाहिए कि जब भी हम लोग क्लास डिक्लेयर करते हैं तो उसका जो एक्सेस मॉडिफायर है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सेस मॉडिफायर। तो मैं यहाँ पे बता देती हूँ कि हम लोग इसको और क्या बोलते हैं। एक तो बोलते हैं हम लोग इसको एक्सेस मॉडिफायर और एक बोलेंगे हम लोग इसको विजिबिलिटी कंट्रोल, विजिबिलिटी कंट्रोल। ये ये टर्म है किसका, ये पब्लिक। तो क्या क्या हो, हम लोग यूज़ करते हैं एक्सेस मॉडिफायर, पब्लिक है, प्रोटेक्टेड है, प्राइवेट है, डिफ़ॉल्ट है। तो यहाँ पे मैंने यूज़ किया है पब्लिक, मतलब क्लास को मैं डिक्लेयर कर रही हूँ एज अ पब्लिक। तो ये क्या हो गया मेरा एक्सेस मॉडिफायर। ये टर्म याद रखो आप लोग, ये पब्लिक जो है वो क्या होता है, एक्सेस मॉडिफायर। क्लास तो क्या है, कीवर्ड है, जिसे हम लोग क्या करें, क्लास क्रिएट कर रहे हैं। क्लास हम लोगों को क्या क्रिएट करना है, हम लोगों ने यहाँ पे नाम दे दिया है, उसका नाम दिया है मैंने P1। तो हमेशा ये याद रखो कि java में जो भी क्लास का नाम रहता है, आप फाइल को जब सेव करोगे ना, वही नाम से सेव करोगे। ये इसका मैंने नाम दिया P1, तो आप उसका फाइल का नाम भी क्या दोगे, वही नाम दोगे। ये चीज़ याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोगों ने मेन मेथड यूज़ किया है। तो java में जब भी प्रोग्राम आप कर रहे हो, क्लास क्रिएट करने के बाद आप क्या करोगे, मेन मेथड आप यूज़ करोगे। उसमें हम लोगों ने यूज़ किया है पब्लिक स्टैटिक वॉइड।
तो ये पब्लिक क्या हो गया, हम लोग एक्सेस मॉडिफायर हो गया। स्टैटिक वॉइड क्या है हम लोगों का, यहाँ पे हम लोगों ने वॉइड मेथड यूज़ किया है। ये जो लाइन है, ये लाइन का भी हर एक टर्म मैं आपको बता देती हूँ। इंटरव्यू में या फिर वाइवा, अगर एग्जाम आपका स्टार्ट है तो वाइवा में आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन जो है java में क्या है, तो आप क्या बताओगे। तो मेन जो है हम लोगों का वो क्या है, एंट्री पॉइंट है फॉर एनी java program. मतलब हम लोग प्रोग्राम कहाँ से एग्जीक्यूट होगा, जहाँ पे आपने मेन मेथड लिखा है वहाँ से एग्जीक्यूट होगा। It is always written as public static void main. तो आप कोई और मॉडिफायर यूज नहीं कर सकते हो कि चलो मैं प्राइवेट यूज कर रही हूँ या कभी प्रोटेक्टेड यूज कर रही हूँ। आप हमेशा क्या यूज करोगे, पब्लिक मॉडिफायर यूज करोगे। तो पब्लिक क्या है, public is an access modifier, जैसे कि मैंने आपको बताया, which is use to specify who can access this method. Public means that this method will be accessible by any class. तो कोई भी क्लास जो है ये मेथड यूज कर सकता है। कौन सा मेथड, मेन मेथड। मेन क्या है, मेरा मेथड है। उसके बाद यूज किया है स्टैटिक कीवर्ड। तो ये स्टैटिक कीवर्ड क्या है, it is a keyword in Java which identify its class based. Main is made static in Java so that it can be access without creating the instance of a class. देखो क्लास में जब भी हम लोग मेथड क्रिएट करते हैं तो उसको एक्सेस कैसे करते हैं, क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं ना, क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम लोग वो मेथड को क्या करते हैं, एक्सेस करते हैं। बट स्टैटिक मेथड का क्या यूज है कि आप स्टैटिक मेथड आप क्रिएट करते हो तो हम लोगों को क्लास का इंस्टेंस क्रिएट करने का ज़रूरत नहीं रहता है, क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करने का ज़रूरत नहीं रहता है। इसीलिए मेन को क्या किया है, स्टैटिक डिक्लेयर किया है यहाँ पे। उसके बाद यूज़ किया है वॉइड। तो वॉइड आपको मालूम है क्या है, रिटर्न टाइप है। और वॉइड का मीनिंग क्या होता है, it identify the method which will not return any value. तो कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करे, इसलिए हम लोगों ने क्या लिखा है, वॉइड। मेन, मेन क्या है, नेम ऑफ द मेथड है, which is search by J V M as a starting point for an application with a particular signature only. It is the method where the main execution occurs. पहले ही मैंने बताया मेन मेथड लिखा है, मतलब एंट्री पॉइंट हो गया। उसके बाद यहाँ पे लिखा है string A R G S. String क्या है, डेटा टाइप है। ए आर जी एस क्या है, पैरामीटर का नाम दिए। It is the parameter passed to the main method. तो यहाँ पे, अ, java में आप क्या कर सकते हो, जब हम लोग कंपाइल करते हैं तो वहाँ पे हम लोग आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हैं। तो मैं वो भी बता दूँगी, एडिशन ऑफ टू नंबर में है ना, आर्ग्यूमेंट का भी बता देती हूँ कि हम लोगों का ये भी क्लियर हो जाएगा कि हम लोगों ने ये स्ट्रिंग ऑक्स क्यों यूज़ किया है। तो ये एक चीज़ क्लियर करने के लिए मैं आपको, आ, एक प्रोग्राम बता दूँगी addition of two number using command line argument. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, command line argument. तो एक प्रोग्राम वो भी ऐड कर देती हूँ, ठीक है। तो ये लाइन हम लोगों को क्लियर हो गई। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है system dot out dot print L N. तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि system dot out dot print L N हम लोग क्यों लिखते हैं। तो यहाँ पे ये जो सिस्टम है ये क्या है, हम लोगों का क्लास है, class in Java dot L N G package, Java dot lang package का क्लास है सिस्टम। तो इधर हम लोगों ने क्या यूज किया, आउट यूज किए है ना, हम लोगों को प्रिंट करना है स्क्रीन पे, इसीलिए हम लोगों ने क्या यूज किया है यहाँ पे, आउट यूज किया है। तो आउट क्या है, static member field by system class and is of type print stream. उसके बाद हम लोग क्या यूज किए हैं, प्रिंट एल एन। तो प्रिंट एल एन क्या है, is a method of print stream class. ये क्या है, मेथड है कौन सी क्लास का, प्रिंट स्ट्रीम क्लास का। Print L N print the argument pass to the standard console and a new line. तो ये है हम लोग का system dot out dot print L N का पूरा एक्सप्लेनेशन। तो प्रिंट एल एन में हम लोग क्या कर रहे हैं, दो नंबर का एडिशन प्रिंट करें। तो मैं इस ये प्रोग्राम को क्या करूँगी, ये प्रोग्राम को मैं विजुअल कोड में एग्जीक्यूट करूँगी। लास्ट प्रोग्राम जो बताया था मैंने command line argument से करा किया था, मैंने जेडीके java इंस्टॉल किया था और उसका भी मेथड बताया था। और मेरा एक वीडियो है उसमें भी मैंने बताया कि विजुअल कोड कैसे इंस्टॉल करते हैं और java के लिए उसको कैसे सेट करते हैं, तो वीडियो आप देख सकते हो। तो मैं ये जो प्रोग्राम है सारे प्रोग्राम मैं करूँगी विजुअल कोड में। तो ये विजुअल कोड में मैंने ये प्रोग्राम लिख दिया है, इसको रन करती हूँ। यहाँ पे देखो ये आ गया हम लोग आउटपुट, ये दिख रहा है फिफ्टी, तो ये हम लोग का आउटपुट आ गया है। तो ये हो गया हम लोगों का क्या, सिर्फ स्क्रीन पे प्रिंट किया हम लोगों ने एडिशन ऑफ टू नंबर और system dot out dot print L N में क्या कर दिया हम लोगों ने, वो नंबर बता दिए। अभी जो मैंने तुम लोगों को बताया कि मैं तुम लोगों को command line argument से भी बताती हूँ, वो ऐड कर देती हूँ प्रोग्राम में। यहाँ पे देखो ये प्रोग्राम जो है, मैं इसका नेम दिया है, मैंने क्लास का नेम दे दिया है पी, और यहाँ पे अब देखो ये command line argument है। यहाँ पे सिर्फ ऐड क्या किया है, देखो दो वेरिएबल यहाँ पे दे दिया है और वेरिएबल में जो है इनपुट कैसे दिया है, इंटीजर। हम लोग को इंटीजर चाहिए इसलिए यहाँ पे इंटीजर कीवर्ड यूज किया। पार्स इंट उसको कन्वर्ट करेगा इंटीजर में। ऑक्स ऑफ जीरो ये है वेरिएबल का नाम, ऑफ जीरो मतलब पहला आर्ग्यूमेंट। पहला आर्ग्यूमेंट को इंटीजर में कन्वर्ट करके वो क्या करेगा, एक्स में सेव करेगा। सेकेंड आर्ग्यूमेंट को कन्वर्ट करके इंटीजर में वो वाई में सेव करेगा। फिर दोनों को ऐड करके सम वेरिएबल में सेव करेगा और उसको स्क्रीन पे प्रिंट करेगा। अब मैं इसको सेव कर दे रही हूँ पी के नेम से, मैंने इसको सेव कर दिया पी डॉट java के नेम से। अब तो मैं विजुअल कोड में ये एग्जीक्यूट करके आपको बताती हूँ।
ये देखो यहाँ पे आप क्या करोगे, इस पे जब रन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो आपको एरर देगा, है ना, क्योंकि command line argument का मतलब क्या होता है कि आप आर्ग्यूमेंट पास करो। अभी आर्ग्यूमेंट तो पास नहीं किया है ना, तो हम लोगों को क्या करना है, इसको हम लोगों को कमांड प्रॉम्प्ट में ही करना है। हाँ, तो विजुअल कोड में भी कमांड प्रॉम्प्ट से आप कर सकते हो, और अगर आप वैसे करना है तो जो मैं मेथड कमांड प्रॉम्प्ट में यहाँ पे बता रही हूँ ना, सेम आप सीएमडी में करो। हाँ देखो सेम, कुछ भी डिफरेंस नहीं है, ऐसे ही विंडो ओपन होता है अपना, कमांड प्रॉम्प्ट ऐसे ही ओपन होता है। तो मैं यहाँ पे क्या लिख दे रही हूँ, यहाँ पे मैं ना एच कोलन लिख दे रही हूँ, क्योंकि मैंने जो फाइल है अपनी एच ड्राइव में सेव की है, एच ड्राइव में java फोल्डर में मैंने ये फाइल सेव की है। तो यहाँ पे फिर मैं लिख देती हूँ सी डी java, जहाँ पे आपका फाइल सेव है। हाँ, तो मेरा फाइल सेव है एच java में, एच ड्राइव का नाम है, java फोल्डर का नाम है। और उसके बाद मैं अब क्या करूँगी, यहाँ पे मैं लिखूंगी java सी, फाइल का नाम है पी, एक्सटेंशन देंगे हम लोग यहाँ पे java. ये हो गया मेरा कंपाइल। अब क्या करना है आपको, एग्जीक्यूट करना है। एग्जीक्यूट करने के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, java फाइल का नेम डॉट java. अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, आर्ग्यूमेंट पास करूँगी। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, command line argument. यहाँ पे जो आर्ग्यूमेंट हम लोग पास करेंगे उसको क्या बोलते हैं हम लोग, command line argument. तो मैंने यहाँ पे दे दिया 8, this is my first argument. फिर दे दिया मैंने 7, this is my second argument. अब मैं जब एंटर प्रेस करूंगी तो क्या होगा, 8 प्लस 7, सी द आउटपुट। देखो the sum of x and y is 15। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, command line argument. तो इसी के लिए हम लोगों ने यहाँ पे क्या लिखा है, स्ट्रिंग ऑक्स। यही लिए हम लोगों ने क्या लिखा है यहाँ पे, स्ट्रिंग ऑक्स, कि जब हम लोग रन करते हैं तो वहां पे हम लोग क्या कर सकते हैं, कोई भी आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हैं। वो आर्ग्यूमेंट कहाँ पे जाके सेव होगा, इसमें जाके सेव होगा। तो आप कोई कितना भी आर्ग्यूमेंट दे सकते हो, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने साइज नहीं मेंशन की है ना, तो इसका ये यूज है। तो आप इंटरव्यू में ये बता सकते हो कि रन टाइम पे आप क्या कर सकते हो, आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हो, और वो सेव जाके कहाँ पे होगा, इसमें होगा सेव, है ना। तो ये था हम लोग addition of two number using command line argument. Next हम लोग देखेंगे कि यूजर से हम लोग क्या करेंगे, इनपुट लेंगे। यूजर से क्या करेंगे, नंबर एक्सेप्ट करेंगे और उसको हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. यहाँ पे जो सबसे पहले मैंने लिखा है वो लिखा है import dot java dot util dot scanner. ये क्या है, मेरा पैकेज है। अब ये पैकेज में जो है मुझे क्या यूज़ करना है, स्कैनर क्लास यूज़ करना है, क्योंकि यूज़र से हम लोगों को क्या करना है, इनपुट एक्सेप्ट करना है। तो उसके लिए हम लोगों को स्कैनर चाहिए, स्कैनर क्लास चाहिए। तो स्कैनर क्लास के लिए हम लोगों को सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा पैकेज।
तो स्कैनर किसमें मिलेगा हम लोगों को? Java dot util dot scanner में मिलेगा। इसलिए ये सबसे पहला ये लाइन लिखा है हम लोगों ने। इससे पहले जो दो प्रोग्राम बताया तो कोई पैकेज हम लोगों ने इंपोर्ट नहीं किया, लेकिन यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे क्योंकि हम लोग क्या करें, स्कैनर क्लास यूज कर रहे हैं। तो स्कैनर क्लास यहाँ पे यूज किया है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक रेफरेंस क्रिएट करना है, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है। ऑब्जेक्ट का नाम आप कुछ भी दे सकते हो, यहाँ पे मैंने इनपुट दी है, भी नाम दे सकते हो, यहाँ पे मैंने इनपुट नाम दिया है। Scanner input equal to new scanner system dot in. तो यहाँ पे हम लोगों ने स्कैनर क्लास का क्या कर दिया, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया। उसके बाद ये तो मैंने बताया आपको system dot out dot print क्यों लिखते हैं, कोई भी मैसेज आपको स्क्रीन पे डिस्प्ले करना है उसके लिए। उसके बाद यहाँ पे लिखा है int num one equal to input dot next int. तो ये जो इनपुट हम लोगों ने यूजर से एक्सेप्ट किया है वो क्या होगा, नम वन में सेव हो जाएगा इंटीजर में कन्वर्ट होके। फिर तो सेम हम लोगों ने यहाँ पे सेकेंड नंबर के लिए लिया है, तो अपने पास क्या हो जाएगा, दो नंबर सेव हो गया, एक वेरिएबल में नम वन के एक वेरिएबल में, सेकेंड वेरिएबल है नम टू, तो हम लोगों का सेव हो गया। Num one plus num two किसमें सेव हो गया, सम में। उसके बाद हम लोग यहाँ पे सम को क्या करेंगे, डिस्प्ले कर देंगे स्क्रीन पे। इसको हम लोग विजुअल कोड में एग्जीक्यूट करेंगे, सीधे आउटपुट। मैंने क्लास का नेम दिया है पी वन, तो, तो मैं इसको सेव भी कैसे करूँगी, फाइल का नाम दूँगी पी वन, तो मैं इसको एग्जीक्यूट करती हूँ, सीधे आउटपुट। सीधी यहाँ पे क्या आया, इनपुट दी फर्स्ट नंबर, तो यहाँ पे मैंने नंबर एंटर कर दिया 67। फिर आया इनपुट दी सेकेंड नंबर, यहाँ पे मैंने दे दिया 78। अब देखो सम आ गया अपना 145। ये देखो ये बीच में ये जो गैप बना है ये कैसे बना, हम लोगों ने यहाँ पे लिखा ना एक लाइन, नहीं तो तुम लोग बोलोगे ये लाइन क्यों लिखा, system dot out dot print L N. तो ये हो गया हम लोगों का addition of two number, user ने इनपुट दिए, accept the number from the user and print the sum of number. तो ये हो गया हम लोगों का तीन प्रोग्राम बताया मैंने एडिशन ऑफ टू नंबर के अलग अलग मेथड से। इसका कोड का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। Thank you.